नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक कुमार और आप लोग देख रहे हैं चैनल Deepak Khare. आज मैं बताऊंगा आपको gnm के बारे में। gnm क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म है जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कोर्स के बारे में, सब्जेक्ट कौन-कौन से होते हैं, बेस्ट कॉलेज कौन से रहेंगे, फीस कितनी लगेगी आपको gnm करने की, नौकरी कहाँ पे मिलती है, कौन सी मिलती है और किस तरीके से मिलेगी, सैलरी कितनी मिलती है इस काम में, इस, इस नौकरी में, और काम क्या करना पड़ता है, इसमें कब प्रमोशन होते हैं, स्कोप कैसा है इसका, ए टू जेड सारी जानकारी आपको केवल एक ही वीडियो मिलेगी। मैं कोशिश करूंगा ये वीडियो में पूरी सारी जानकारी आपको दे पाऊँ। शुरुआत करते हैं gnm के बारे में। नर्स बनकर यदि आप मरीजों की सेवा करना चाहते हैं या चाहती हो, मतलब ये दोनों लोग कर सकते हैं, मेल हो चाहे फीमेल हो, तो आपको एक कोर्स करना पड़ता है जिसका नाम है gnm, जिसका हम फुल फॉर्म पहले बता चुके हैं, जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी। gnm एक डिप्लोमा कोर्स है, ये डिग्री नहीं है ना सर्टिफिकेट है। ये कौन सा कोर्स है? डिप्लोमा कोर्स है। इस कोर्स को लड़का या लड़की कोई भी कर सकता है। यह कोर्स तीन साल छः महीने का होता है। पहले gnm course तीन साल का होता था, लेकिन अब इसमें छः महीने की इंटर्नशिप जोड़ दी गई है। इंटर्नशिप मतलब क्या होता है, जितना आपने पढ़ा है, जितना लिखा है, प्रैक्टिकल नॉलेज आपको दी जाती है। किसी हॉस्पिटल में जाके आपको ये काम करना पड़ेगा छः महीने के लिए, उसके अंदर आपको सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। यह कोर्स टेंथ और ट्वेल्थ करने के बाद किया जा सकता है। मतलब ट्वेल्थ इसमें मैक्सिमम रहती है, टेंथ का कोर्स तो आपको करना ही पड़ेगा, इसके बाद आपको ट्वेल्थ करना पड़ेगा, इसके बाद आपको फिर gnm का कोर्स करना पड़ेगा। ट्वेल्थ में आपके कम से कम चालीस परसेंट मार्क्स होने ही चाहिए और ये डिपेंड करता है कौन सी इंस्टीट्यूट से कर रहे हो। यदि अच्छी इंस्टीट्यूट से कर रहे हो तो इसमें कम से कम पचास परसेंट से साठ परसेंट तक भी मांग लेते हैं। ट्वेल्थ कक्षा बारह में आपके पीसीबी से आप पास होने चाहिए। पीसीबी का फुल फॉर्म होता है कक्षा बारह में आपके क्या होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ये तीन सब्जेक्ट होने चाहिए। इसके साथ ही साथ यदि आपने आर्ट लिया है या कॉमर्स लिया है, वो छात्र भी gnm का कोर्स कर सकते हैं। इसमें उम्र कितनी होनी चाहिए? gnm में भर्ती के लिए आपकी कम से कम मिनिमम एज होनी चाहिए सत्रह साल और आपकी मैक्सिमम एज होनी चाहिए पैंतीस साल, इससे नीचे और ऊपर नहीं होनी चाहिए। कुछ कॉलेज में entrance test भी होता है, जो बड़े कॉलेज हैं, अच्छे कॉलेज हैं, टॉप इंस्टीट्यूट हैं, उनमें आपको entrance test देना पड़ता है। entrance test में आपका केवल जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी है वही इंपॉर्टेंट रहता है। और जिस भी कॉलेज में entrance test होगा ये उसमें पक्का रहेगा कि उसमें ट्वेल्थ से आपको पीसीबी मांगा जाएगा, मतलब उसमें केवल बायोलॉजी वाले ही जो स्टूडेंट हैं वो उसमें फॉर्म भर पाएंगे और जो आर्ट और कॉमर्स वाले हैं वो फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। जैसे मैं बता चुका हूँ, कुछ इंस्टीट्यूट ट्वेल्थ में साठ परसेंट तक मार्क्स मांगते हैं और gnm की जो फीस रहती है वो कॉलेज पर डिपेंड रहती है, जो कम से कम आपको बीस हज़ार रुपये से साल के भी लग सकते हैं और अधिक से अधिक डेढ़ लाख तक भी ये पहुंच सकता है। ये हमने वैसे बता दिया है कि ये डिपेंड करता है कौन से इंस्टीट्यूट से। अगर टॉप से करते हो तो वहाँ की फीस ज़्यादा रहेगी, अगर एवरेज कोई कॉलेज से करते हो तो वहाँ से बीस पच्चीस हज़ार से शुरू एक साल की फीस आपकी लगेगी उसमें। यदि आपके पास आय प्रमाण पत्र होता है तो आपको सत्तर से अस्सी परसेंट स्कॉलरशिप भी मिल जाता है, बशर्ते आप जिस कॉलेज में जाए वो सहमत हो, या फिर आपके जो मार्क्स हैं वो अच्छे आने चाहिए, टॉप स्टूडेंट आप, आप होने चाहिए, तभी जाके आपको ये फैसिलिटी दी जाएगी।
एक फ्रेशर नर्स की वार्षिक वेतन लगभग डेढ़ से साढ़े तीन लाख रुपए हो सकती है, मतलब कि आपको दस पंद्रह हज़ार से शुरुआती महीने में आपको मिल सकते हैं सैलरी के तौर पे, जबकि एक एक्सपीरियंस नर्स साढ़े पाँच से आठ लाख रुपए साल के कमा सकती है। आपकी सैलरी कई फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, जैसे आप वर्क एक्सपीरियंस क्या है, फील्ड कैसा है, आपका एजुकेशन आपने कहाँ से ली है, प्लेस आप कौन सी जगह पे काम कर रहे हो और प्रोफाइल आपकी कौन सी है। ये सारे फैक्टर्स डिपेंड करते हैं कि आपको कैसी सैलरी मिलेगी और कितनी आपकी बढ़ सकती है। gnm का बहुत जिम्मेदारी का काम होता है, मैंने हाईलाइट किया है बहुत जिम्मेदारी। हाईलाइट क्यों किया है? क्योंकि कोई मरीज भर्ती रहता है तो उसे डॉक्टर केवल पाँच दस मिनट के लिए ही राउंड पर मरीज को चेक करने के लिए आता है। एक नर्स ही होता है जो बाकी के समय में उस मरीज को देखरेख करती है और मरीज को यदि धोखे से कोई गलत दवा दे दी उस नर्स ने तो या कोई गलत इंजेक्शन लगा दिया तो मरीज की उसमें जान भी जा सकती है। इसलिए मैंने हाईलाइट किया है, ये बहुत जिम्मेदारी का है। इसके लिए आपको जो जब भी gnm का कोर्स करोगे या करोगी तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत ध्यान से समझना हुआ पड़ेगा कि कौन सी इंजेक्शन या कौन सी मेडिसिन कब दिया जाता है, कब प्रयोग किया जाता है। gnm करने के लिए टॉप कॉलेज कौन कौन से हैं? एनआईएमएस यूनिवर्सिटी है जयपुर में, शारदा यूनिवर्सिटी ग्रेटर नोएडा में है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में है, क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज वेल्लोर में है तमिलनाडु में, आईपीजीएमईआर है कोलकाता में, नोएडा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है, रायत बाहरा यूनिवर्सिटी है मोहाली में, रविन्द्रनाथ टैगोर यूनिवर्सिटी भोपाल में है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज चंडीगढ़ में है। तो ये टॉप कॉलेज है जहाँ से आप gnm कर सकते हैं। यहाँ पे entrance test होता है और आपको प्रोसेस में बता चुका हूँ कि जो टॉप स्टूडेंट होते हैं उसमें कितना फीस है, उसका सब अलग है जो मैं पहले बता चुका हूँ। इसके बाद यदि आप इस पढ़ोगे, gnm करोगे तो उसका syllabus क्या रहता है, तो जो फ़र्स्ट ईयर रहेगी आपको उसमें ये सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे आपको। एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी है, माइक्रोबायोलॉजी है, फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग है, फर्स्ट एड है, कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग पढ़ाई जाएगी आपको, हेल्थ एजुकेशन दिया जाएगा, न्यूट्रिशन है, पर्सनल एंड एनवायरमेंटल हाइजीन है, साइकोलॉजी है, सोशियोलॉजी है। सेकेंड ईयर में आपको बताया जाएगा मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग, फार्माकोलॉजी है और साइकियाट्रिक नर्सिंग है। तीसरे साल में आपको पढ़ाया जाएगा paediatric nursing, advance community health nursing और मिडवाइफरी एंड गायनोकोलॉजी। ये सब्जेक्ट है सब आपको तीनों साल में पढ़ाए जाएंगे। इसके बाद इस कोर्स में थ्योरेटिकल नॉलेज के साथ साथ आपको प्रैक्टिकली नॉलेज का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। मतलब किताबों के साथ साथ यदि आपने किताब तो सारी पढ़ ली लेकिन आपको उसका पता नहीं चला कि कौन सी दवाई कब काम आनी है, कौन सा काम कब करना है, तब तक आप इसमें पीछे ही रहोगे। इसलिए प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन साल के इस कोर्स को पूरा करने के बाद छात्रों को छः महीने की इंटर्नशिप करनी होती है, जिसमें आप क्या क्या सीखना पड़ता है, वार्ड मैनेजमेंट, मरीज की देखभाल और क्लिनिकल नर्सिंग प्रैक्टिस, ये आदि चीज़ें, ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये इसको हाईलाइट किया है। वार्ड मैनेजमेंट है, मरीज़ की देखभाल किस किस तरीके से की जाती है, कौन सी स्थिति में क्या क्या करना चाहिए मरीज़ के साथ, ये सब आपको बताया जाएगा छः महीने के अंदर ही अंदर। और साथ ही साथ जो क्लिनिकल नर्सिंग प्रैक्टिस है वो भी आपको इसमें बताई जाएगी कि इंजेक्शन कैसा दे, देना चाहिए मरीज़ को, कब मतलब कौन सा बोतल चढ़ा चढ़ती है, तो ये चीज़ें आपको उसमें बताई जाती हैं। gnm करने के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, तो इस कोर्स के कुछ दुष्परिणाम भी होते हैं, जैसे कि आपको ड्यूटी इसमें क्या रहती है, तीन शिफ्ट की रहती है। जो हॉस्पिटल है वो चौबीस घंटे खुला रहता है, तो आठ आठ घंटे का तीन शिफ्ट चलती है, मतलब आठ घंटे आपको सुबह है, फिर आठ घंटे दोपहर है और फिर आठ घंटे रात में। इस तरीके से इतनी एक हॉस्पिटल में ये राउंड चलता रहता है। तो आपको क्या होता है कि हर महीने आपकी जो ड्यूटी का ड्यूरेशन है वो चेंज होता रहेगा। पहले आपको सुबह करना पड़ेगा एक महीने, फिर अगले महीने से आपको दोपहर में, फिर अगले तीसरे महीने में आपको रात में। तो ये सर्कल चलता रहता है, इसलिए आपको मैनेज करना पड़ेगा क्योंकि कभी जल्दी जगना पड़ता है, कभी जल्दी सोना पड़ता है, तो ये रूटीन आपका ख़राब होता है। तो सबसे बड़ा दुष्परिणाम ये है। दूसरा है, नर्स की मनस्थिति बहुत मजबूत होनी चाहिए, तभी उसको ये gnm का कोर्स करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऐसे बहुत से कमज़ोर दिल के रहते हैं लोग जो खून खच्चर या देख के उनको चक्कर आने लगते हैं या वो रात में नहीं जग पाते हैं, तो ये उनकी मनस्थिति भी आपकी मजबूत होनी चाहिए, तभी आपको ये कोर्स करना चाहिए। तीसरा है ये पॉइंट कि त्यौहार पर छुट्टियां आपको नहीं मिलती हैं, क्योंकि हॉस्पिटल एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे ये देख के नहीं आते हैं मरीज़ लोग कि कब इनको मरीज़ आना है कब नहीं आना है, तो ये 24 घंटे खुले रहते हैं, इसलिए इसमें छुट्टी की कोई गुंजाइश नहीं रहती है। बड़े-बड़े हॉस्पिटल ऐसे रहते हैं जहाँ पर एक दो एक्स्ट्रा gnm या मतलब नर्स एक्स्ट्रा रहती हैं, तो वहाँ पर ये प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। लेकिन छोटे-मोटे अगर आप हॉस्पिटल में आप जा रहे हो तो वहाँ पे कम चांसेस रहते हैं कि आपको छुट्टी मिल सके किसी त्यौहार पे या किसी खास दिन। चौथा पॉइंट है आपका चिड़चिड़ापन का स्वभाव आपको होने लगेगा यदि आपने ये gnm के जरिए यहाँ पे आपने नौकरी करने की सोच रहे हैं। चिड़चिड़ापन मतलब किस तरीके से कि क्योंकि 24 घंटे आपको वही रोना धोना आपको सुनना पड़ेगा, वहाँ माहौल जो नेगेटिविटी वाला है उसमें आपको रहोगे 8-8 घंटे तो आपका स्वभाव में भी वो धीरे-धीरे आने लगेगा। क्योंकि जो मरीज़ होते हैं, मरीज़ के जो परिवार वाले होते हैं, अधिकतर वो नेगेटिव थॉट ही निकलते रहते हैं, नेगेटिव ऊर्जा वहाँ भरी रहती है, इसलिए अपने आप ऑटोमेटिक वो वहाँ का जो माहौल आप पे प्रभावी रहेगा और आपका भी स्वभाव धीरे-धीरे चिड़चिड़ापन वाला हो जाएगा। पांचवा पॉइंट है, परिवार के लिए आपको कम समय हो पाएगा। जैसे बता चुका हूँ, छुट्टी नहीं मिलती है, इसलिए आप कम समय बिता पाएंगे परिवार के साथ। तो ये पांच पॉइंट है। यदि ये gnm करने के फ़ायदे भी हैं। फ़ायदा क्या है कि यदि आपके अंदर सेवा भाव है, यदि आपकी इच्छा है कि आप जो दीन दुखी हैं उनकी मदद कर सकें, तो यदि ये अंदर आपके सेवा भाव का भाव अंदर आपके है तो आपके लिए सबसे बेहतर काम होगा। दूसरा पॉइंट है इसमें gnm करके आपको 100% नौकरी की गारंटी रहती है कि gnm करने के बाद ये केवल एक ऐसा कोर्स है मेडिकल लाइन का जिसमें मेडिकल में जितने भी हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन gnm एक ऐसा है कि इसके बाद आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में आराम से नौकरी मिल जाएगी। तीसरा है सम्मान दिलाने वाली ये नौकरी होती है। चौथा है अपने गृह क्षेत्र में आपको नौकरी ले सकते हैं, ये हम ये दूसरे पॉइंट में ये कन्वर्ट हो जाएगी। पांचवा है केवल लीडरशिप क्वालिटी होगी, क्योंकि ये फ़ायदा नहीं है, ये टेक्निक है। मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया है कि केवल लीडरशिप की अगर क्वालिटी आपके अंदर होगी तो आपका प्रमोशन बहुत जल्दी आपका हो जाएगा। यदि आप नर्स हैं और आपके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी है, मतलब सब कुछ मैनेजमेंट करने की क्षमता अगर आप में है, केवल एक ये पॉइंट है, तो आप बहुत जल्दी प्रमोट हो जाओगे। और यदि डॉक्टर जो आपका हेड जो डॉक्टर है वहाँ का, उसके नज़र में आप चढ़ गए तो आपका प्रमोशन बहुत जल्दी होता है। तो ये कुछ फ़ायदे हैं gnm करने के। तो ये ओवरऑल पूरी वीडियो थी gnm के ऊपर। आ, इसके अलावा भी कुछ अगर रह गया हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, इतना जल्द हो सके मैं आपका रिप्लाई करूंगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए, शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।